सबसे पहले आप लोग को एक कड़ा ले लेना है उसको simply mobile के कैमरे के सामने रखते वे कुछ इस तरीके से फ्रेम बनाते वे हमें फोटो को क्लिक कर लेना है and make sure आप लोग को ये फोटो को wide angle में क्लिक करना है wide angle में क्या होता है जो दूर का object है and जो past का object है वो दोनों एकदम proper focus में रहता है so guys photo को कर लेते हैं क्लिक सुपब यार photo बहुत ही cool and बहुत ही amazing लग रही है सबसे पहले आप लोग कोई कड़ा ले